नमस्ते मैं हूँ सचिन गोयल और लोग कर लियान के लिए चलाया जा रहा है इस कारे करम मैं आपका स्वागत करता हूँ एक दिन में अपने रिलेटवी से मिलने गया वो बैट पर लेटे हुए थे उमर यही कोई 40-45 की उमर होगी मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ है तो लड़कड़ा की जवान में बोले कि बीपी बहुत ज़्यादा हाई है डाक्टर को भी सुबह दिखा दिया गोली भी ले लिये लेकिन अभी तक कोई आराम नहीं आया और बहुत उनकी आलत खराब थी और उन्होंने ये का कि अब रात उने वाली है डर बहुत लग रहा है पता नहीं रात को क्या होगा तो मैंने उनसे का बस इतनी इसी बात है आप ज़रा चिम्टी मंगाईए तो बोले क्या मैंने का चिम्टी जो कपड़े सुकाते हैं वो चिम्टी ज़रा मंगाईए तुमने गा, उसका क्या करोगे? मैंने का, आप मंगा ये तो सही और वो, ये चिम्टी लेकर आए उन चिम्टियों में से एक चिम्टी लेकर, मैंने उनके बाए हाथ की बीच की उंगली में इस तरह से लगा के छोड़ दी और फिर दूसरी चिम्टी ली और उसको मैंने उनके जो चोटी उंगली होती है सबसे चोटी उंगली है मारे आत की उस उंगली में लगा के उसको छोड़ दिया फिर उनके दाएं हाथ की बीच की उंगली में भी एक चिम्टी लगा दी और जो सबसे चोटी उंगली होती है उसमें भी एक चिम्टी लगा के छोड़ दी फिर मैंने उनसे कहा कि अब आप लेटे रहिए और जब अनीजी लगे तब इनको हटाने के लिब बोल देना पांच मिनट बाद ही उन्होंने कहा कि मुझे बहुत ही अनीजी लग रहा है आप इसको हटा दो मैंने उनकी सारी चिम्टियां हाथ में से हटा दी और फिर BP हाथ मात नापा उनका BP बिल्कुल नॉर्मल था वोटके बैट दे और खंसने लगे ये कैसे हो गया मैंनका ये तो बहुत एक्यूप्रेशर की एक बहुत ही एक्यूप्रेशर का बहुत ही अच्छा ही इलाज है और बहुत ही आसान है कोई भी कभी भी कर सकता है तो दोस्तों इस तरह से acupressure का ये इलाज high BP के लिए बहुत ज़्यादा और instantly effective है ये life saving treatment है आप इसको use कीजिए रोजाना इसको कर सकते हैं इससे BP नॉर्मल रहने लग जाता है ऐसे ही acupressure tips, health tips और health facts देखते रहने के लिए आज ही मुझे subscribe कीजिए झाल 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 झाल